नमस्ते। पिछले कई वीडियो से हम बात कर रहे हैं कि अपने आप को बेहतर कैसे बनाएं। How to become the best version of yourself. इसी सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं और कुछ और आगे की बात करते हैं। इस दुनिया में कदम कदम पर बहुत से फेक गाइड्स भरे हुए हैं, आपको मिलेंगे वो कदम कदम पर। लेकिन अच्छा गाइड और अच्छा टीचर वो है जो आपको आपके भीतर छुपी हुई शक्तियों से परिचित कराए। आपके अंदर जो ज्ञान, जो शक्ति भरी हुई है, उससे आपको परिचित कराए। आपको किसी बाहरी मदद की कोई बहुत विशेष आवश्यकता नहीं है, लेकिन मोस्टली गाइड्स या टीचर्स या सो कॉल्ड गुरु सभी ऐसे नहीं है, लेकिन मैं काफ़ी लोगों की बात करता हूँ, वो सिर्फ अपनी प्रशंसा सुनना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आप उनको बस फॉलो करें बिना किसी तर्क के। खैर, हम बात आगे बढ़ाते हैं। आपने कभी गौर किया है, आपने देखा है कि आपके पड़ोस में, आपके घर में एक व्यक्ति बहुत खुश है और दूसरा बहुत उदास और दुखी रहता है। एक ही पिता की दो संतान, एक हैप्पीली मैरिड है, दूसरी दुखी रहती है। एक आदमी कठिन से कठिन बीमारी से लड़कर बचकर आ जाता है, असाध्य बीमारी को भी जीत लेता है, लेकिन दूसरा ऐसा नहीं कर पाता। एक व्यक्ति उत्साह से भरा रहता है, ऊर्जावान है, और दूसरा बहुत चिड़चिड़ा और थका हुआ परेशान रहता है। जबकि कुछ लोगों की तो परवरिश भी एक जैसे माहौल में एक ही माँ बाप द्वारा की गई है। तो हम बात करते हैं अवचेतन मन की शक्ति की। चेतन मन जो होता है, जो हम सोचते हैं, जो आपको गाइड करता है, वो तर्क करता है।
अवचेतन मन तर्कहीन होता है, वो तर्क नहीं करता। सिर्फ आप जैसा सोचते हैं, आप जैसा बोलते हैं, आपकी जो सोच है पॉजिटिव या नेगेटिव, जो आपका चेतन मन आदेश देता है वो सिर्फ उसको स्वीकारता है और वैसा ही आपके जीवन में घटना शुरू हो जाता है। चेतन मन, अवचेतन मन, जिसको हम सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं, मैं उसी की बात कर रहा हूं। जी हां, आप जानते हैं एक लोहे का छोटा सा टुकड़ा, चुंबक का टुकड़ा जिसमें मैग्नेटिक ताकत है, वो अपने से 10, 12, 15 गुना तक वजन को उठा लेता है। लेकिन अगर उस लोहे के टुकड़े से उसकी चुंबकीय शक्ति को समाप्त कर दिया जाए तो वो बेकार है, वो अपने बराबर का वजन भी नहीं उठा सकता। इसी तरह दो तरह के व्यक्ति इस दुनिया में होते हैं, एक चुंबकीय आकर्षण वाले मैग्नेटिक पर्सनैलिटी और दूसरे नॉन मैग्नेटिक। तो आपको अपने आप को चुंबक बनाना है। लोहे का टुकड़ा वही है, चाहे वो हिंदुस्तान का टुकड़ा हो, चाहे वो पाकिस्तान से आया हो लोहे का टुकड़ा, चाहे वो बांग्लादेश से आया हो, चाहे अमेरिका से आया हो। देखिए, लोहे का टुकड़ा वही है, इंसान वही है, सिर्फ आपको अपने अंदर वो मैग्नेट पैदा करना है, वो मैग्नेटिक चुंबकीय आकर्षण आपको पैदा करना है और वो आपके भीतर है, बाहर से कोई किसी मदद की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक बात बताता हूं कि अगर कोई व्यक्ति बीमार हो जाए, ठीक है, उसको दवा की ज़रूरत है। अगर वो बार-बार इसी बात को कहता रहेगा सब मिलने वालों से, दोस्तों से, परिवार में, नहीं नहीं अब मैं नहीं बचूंगा, अब मेरा कुछ नहीं हो सकता, मेरा शायद अंत समय निकट है, तो उसकी कही हुई बात को उसका अवचेतन मन स्वीकार करने लगता है। वो सबकॉन्शियस जो है उसकी मान जाती है कि इसको अब जीवित नहीं रहना है और वह व्यक्ति बच नहीं सकता, ये निश्चित है। दूसरी तरफ अगर कोई बीमार व्यक्ति दिन में पचास, सौ, दो सौ बार जब भी उसको समय मिले, एकांत में बैठ के अपने आप से बात करे और बार बार इस बात को दोहराए, नहीं, मैं ठीक हो रहा हूँ, मैं स्वस्थ हो रहा हूँ, मुझे ठीक होना है, नहीं आज मैं कल से बेहतर हूँ, मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। आप देखेंगे कि अवचेतन मन की शक्ति से, आपकी अपनी प्रार्थना से, आप उसको कुछ भी नाम दे दें, वह व्यक्ति असाध्य बीमारी से लड़कर भी बाहर निकल आएगा, निश्चित रूप से स्वस्थ हो जाएगा। मोटे तौर पर आप इसको will power भी कह सकते हैं। तो उसी की मैं बात कर रहा हूं। जैसे एक छोटा सा उदाहरण मैं आपको और देता हूं, छोटी-छोटी बातों से हम बात करेंगे। किसी कंपनी के सीईओ जो बहुत बड़ी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, वो बहुत चिंतित रहने लगे। उनको लगा कि उनकी ये पोजीशन तो उनसे छीनने वाली है, बहुत जल्दी छिन जाएगी उनसे, शायद वो इस पोजीशन में बहुत अधिक समय तक रह नहीं पाएंगे। वो दिन रात इसी चिंता में रहने लगे, काम से मन हट गया और धीरे-धीरे <clears throat> उनके अवचेतन मन ने इस बात को स्वीकार कर लिया कि ये इस नौकरी के लायक नहीं है। और थोड़े दिन के बाद क्या हुआ, उनको नौकरी से निकाल दिया गया। क्या उनको उस कंपनी ने नौकरी से निकाला? नहीं, <clears throat> उन्होंने अपने आप को खुद बर्खास्त किया। तो मेरी आप सबको सलाह है कि आप कोई भी ऐसा संकल्प, ऐसी कोई बात अपने आप से ना करें जो उत्साहहीन हो, जो नेगेटिव हो। अगर आप नेगेटिव बात करेंगे, नहीं मैं तो फेल हो जाऊंगा, मैं ये काम कर ही नहीं सकता, मैं ये काम करूंगा तो मुझे बहुत नुकसान हो जाएगा, मैं बर्बाद हो जाऊंगा, तो आपका अवचेतन मन उस बात को स्वीकार करने लगता है और उसी दिशा में काम करना शुरू कर देता है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आप बार-बार ये कहें मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन जाऊंगा, <clears throat> मैं इस नगर का सबसे धनी आदमी बन जाऊंगा, तो अवचेतन मन उसको एकदम से स्वीकार नहीं करता। उस दिशा में काम जरूर करता है, लेकिन क्योंकि जो बात आप अपने आप से कह रहे हैं आपको खुद उस बात पर विश्वास नहीं है। जो बात संकल्प जो आप मन में लेते हैं या जो बात अपने आप से करते हैं उसे इस तरीके से करिए, इस तरीके से करिए, इस तरीके से मानिए, प्रार्थना कीजिए कि आपको उस पर खुद भरोसा हो। जब आपके चेतन मन को उस बात पर भरोसा होगा जो गाइड है, जो तर्कशाली है, जो प्रहरी है आपकी बॉडी का, जब आप विश्वास के साथ किसी बात को करेंगे तो पूरी यूनिवर्स, एग्जिस्टेंस और आपका सबकॉन्शियस माइंड उस दिशा में काम करना शुरू कर देगा। एक सज्जन एक छोटे से होटल में काम करते थे। वो रात दिन इस बात के सपने देखते थे कि एक दिन उनका भी होटल होगा, वो होटल के मालिक होंगे, उन्हें मालिक की डांट नहीं खानी पड़ेगी, उनके दस बारह पंद्रह बीस नौकर होंगे और वो खुद उस होटल को चलाएंगे। रात दिन इसी ख्यालों में। परिणाम क्या हुआ? उनको नौकरी से निकाल दिया गया। लेकिन उन्होंने उस सपने को देखना नहीं छोड़ा। अपने मन में सुबह शाम रात हमेशा वो कहते रहे, नहीं मुझे एक दिन होटल खोलना है, मैं होटल का मालिक बनूंगा। जब उनकी वो नौकरी चली गई, उनको एक और बड़े होटल में नौकरी मिल गई। ब्रांडेड होटल था, वहाँ से उनको स्टोर मैनेजर बनाया गया। <clears throat> उन्होंने वहाँ धन इकट्ठा किया थोड़ा। उसके बाद जब उनके पास पर्याप्त धन हो गया तो उन्होंने अपना होटल का कारोबार शुरू किया और थोड़े समय के बाद वो शहर के बहुत बड़े होटल के मालिक बने, क्योंकि उनकी जहन में था और उनका विश्वास था उनकी सोच में कि एक दिन मुझे एक होटल का मालिक बनना है। और उनके सबकॉन्शियस मन ने, अवचेतन मन ने उनके अंदर इतनी शक्ति पैदा की और उस दिशा में काम करना शुरू किया और वो हुआ। दूसरी बात, ख्वाब देखना कभी मत छोड़िए। जिस इंसान ने ख्वाब देखना सोच छोड़ दिया वो बूढ़ा हो जाता है। बूढ़ा व्यक्ति आयु से नहीं होता। मैं इस बात को मानता हूं कि उम्र के असर को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, लेकिन आप उतने ही बूढ़े हैं जितना आप सोचते हैं, आप उतने ही युवा हैं जितना आप सोचते हैं, आप उतने ही शक्तिशाली हैं जितना आप सोचते हैं, और आप उतने ही कमज़ोर हैं जितना आप सोचते हैं। तो ख्वाब देखना मत छोड़िए, पॉजिटिव अपनी सोच को रखिए, और जितना आप नेगेटिव सोचेंगे आपका सबकॉन्शियस मन, अवचेतन मन उसी दिशा में नेगेटिविटी की तरफ काम करना शुरू कर देगा। आप जानते हैं बड़े-बड़े ब्रेक थ्रूज, बड़ी-बड़ी अचीवमेंट्स काफ़ी महान लोगों ने 80 बरस की उम्र पार करने के बाद पाई है। 80 बरस की बाद उम्र के कुछ लोगों ने music सीखना शुरू किया, कुछ लोगों ने घुड़सवारी सीखनी शुरू की, क्योंकि उन्होंने अपनी उम्र को, अपनी उम्र की सोच को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। इंसान आयु से, उम्र से बूढ़ा नहीं होता, उम्र बढ़ने के भय से बूढ़ा होता है। ये सोच कि मेरा समय चला गया, अब तो बस वो लौट के आने वाला नहीं, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, ये सोच इंसान को बीमार और बूढ़ा करती है। तो अपने भीतर की अवचेतन मन की जो छुपी हुई शक्ति है उसको पहचानिए, अपनी दिशा निर्धारित कीजिए और जुट जाइए अपने लक्ष्य को प्राप्ति में। आप देखेंगे कि आपके भीतर छुपी हुई सारी जो शक्तियां हैं, जो ईश्वर द्वारा ईश्वर द्वारा जो प्रदान की गई हैं, वो उस लक्ष्य की प्राप्ति में आपका साथ देने में जुट जाएंगी और आप कामयाब होकर अवश्य रहेंगे। आज बस इतना ही, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। धन्यवाद।